तो फाइब बैस लैप्टॉप अंड फॉरी थाज़न तो भई अगर आपका बज़ेट चालिस अजार है चालिस अजार के बज़ेट में आपके लिए करूँ एंड इन डिमांड पर करूँ यार इस बज़ेट रेंज में बहुत बंदे मैसे ही करते हैं तो फॉरा देखना स्किपड मत करना स्टार्ट करते हैं लेकिन वीडियो करने इसे पहले मैं आपको कहा देना चाहता हूँ अगर आपको बज़ेट पचास अजार है शाट अगर आप इंक्रीज कर सकते हो मैंने सबी की वीडियो की है मेरे चानल पर आपको देखने को में तो इसको नंबर फाइव पर रखने का एक रीजन है वो यह रीजन देखने को मिलता है कि आपको 8GB RAM तो मिल जाते हैं लेकिन अप्रग्रेड करने का option आपको नहीं देखने को मिलता है जो कि सच में मानस पॉंट आ जाता है अगर इसके में प्राइस की बाग करूँ आपको 41 1000 के budget में MI Notebook 14 देखने को मिल जाते है इसका display quality बहुत ही है build quality बहुत अगरी मिल जाते है उसके साथ साथ भी अगर आपका काम कोई ऐसा आपको keyboard पर जाधा काम करना पड़ता है आपके लिए यही best deal हो सकते है प्लस आपको full HD plus इसके साथ web camera free देखने को मिल जाता है तो plus point तो इस laptop के देखने को मिल जाता है लेकिन minus point भी आपको देखने को मिल जाता है जो कि आप RAM को upgrade नहीं डर सकते है अगर RAM को upgrade करने का option मिल जाता ना तो यह 12 GB ही अगर आपको देखने को मिल जाता है तो इस laptop को मैं number 2 पर या number 1 पर ही रखता विकर लैप टॉप पूरा loaded देखने को म जाता है लेकिन 2 GB का जो price है वो जादा increase हो जाता है वो आपको 47,000 के budget में देखने को मिल जाता है तो इस budget 30 में अपने price range से वो बहुत आगे निकल जाता है तो मैं आपको recommend नहीं करता है तो आपको upgrade करने का option भी तो नहीं मिल जाते है तो अगर आपने MI के और जाने है आप ज कर सकते हैं जो कि सच में एक minus point देखने को मिल जाता है तो आप देख लेना अगर आप इस किया और जाना चाहते हो आप जा सकते हो अभी बात कर लेते हैं इसके थोड़ी सी main specification की थोड़ा से मैं आपको deeply बता देता हूं तो यह display की बातों को 40 inch full HD plus display देखने को मिल जाते है ज कर आप data अगरा ज्यादा transfer करते हो वह बहुत जल्दी हो जाता है as comparison किया जाए HDD के साथ ठीक है ग्राफिक कार की बात करो आपको Intel UHD ग्राफिक कार देखने को मिल जाता है प्लस आपको MX350 भी मिल जागा 2GB के साथ लेकिन उसका price आपके budget से अपर चल जागा ठीक है अप्रेन 1000 के budget में MI Notebook 4D देखने को मिल जाएंगी तो यह मेन स्पेसिफिकेशन में आपको बता दिया MI Notebook 14 के वैसे यार laptop पूरा लोड़ेड़न लेकिन माइनस पांट थोड़ा सा आ जाता है so that's why इसको इस budget range में मैंने number 5 पर रखा और कोई भी रीजन नहीं देखने को मिलता है तो भ बहुत बंदे मुझे मैं सही करते हैं कि मुझे HP का laptop चाहिए मुझे Dell का laptop चाहिए इस budget range में एक ट्रस्ट बना हुआ है लोगों का कि HP का laptop बहुत अगड़ा होता है तो भाई मैं आपको बता दिना चाहता हूँ कि यह चीज़े नहीं होती ठीक है असूस बहुत जादा सही कर है आपको आगे पता चल जाएगा लेकिन अगर मैं बात करूं HP 14 की तो यार यह laptop आपको मतलब ब्लैक कलर में इसका कलर बहुत उट करता है ठीक है मैं आपको recommend भी करना जाता हूँ अगर आपने लेना है तो ब्लैक कलर मुझे जादा सीट लगा आप उसके और जा सकते हो प् अफिस वर्क के लिए चाहिए है जा स्टुडेंट ओपर ठीक है मल्टी टास्किंग करनी है या अगर आपने डेली यूज के लिए इस laptop को लेना है तो भाई आप ले सकते हो इसली नॉर्मली आप काम कर सकता है आपको कोई बीशू नहीं आने वाली यार आपको i3 देखने क के साथ वह भी सच में बहुत ज़्यादा तक राइगा है आप जा सकते हो अब ही बात कर लेते हैं थोड़ी सी इसकी में स्पैस्टिकेशिकेशन तो यह डिस्प्ले की बातों को फॉर इंच फॉल एस्टी प्लस डिस्प्ले मिल जाते हैं जो की सिक्स्टीन रिफ्रेशर के स साथ आती है प्रसाइसर की बात में को अब है ट्री टैंथ जम्रेशन के साथ में मिल जाता है लेकिन लैवंध जम्रेशन का प्राइज हो जाता है वह आपको 42 थाउजन के बज़र में देखने को मैं तो बहुर्ए अगर आप एक्स्ट्रा पे कर सकते हो आपको एच्पी का ह SSD देखने को मिल जाए आपको 256 भी मिल जाएगी आपको 512 GB मिल जाएगी लेकिन उसका प्राइस सोड़ा से इंक्रीज हो जाएगा ठीक है ग्राफिक कार की बात करो आपको Integrated Graphic Car मिल जाता है अभी बात करते है Integrated Graphic Car और Dedicated Graphic Car में क्या देखने को बलता है तो यह जो Dedicated Graphic Car होता है उसका Storage अपना होता है 2GB हो गया 4GB हो गया 6GB हो गया 8GB हो ठीक है उसका लेना देना नहीं होता है RAM के सा ठीक है लेकिन जो Integrated Graphic Car होता है वो अपना जो Storage वो लेता है RAM से ठीक है अगर मतलब आपको काम कर रहे हो ग्राफिक कार को कोई जरूरत बढ़ता है RAM की जा स्टोरेज की तो वो RAM से ही लेगा उसका कोई अपना Storage नहीं देखने को मिलता है तो उसको कहते है Integrated dedicated होते है जिसकी अपनी Storage होती है लाइक 2GB 4GB 8GB जितना भी मतलब होता है ठीक है Operating System की बात करूँ आपको Windows 10 देखने को मिल जाता है प्लस आपको MS Office देखने को मिल जाता है 2019 वर्जन बैटरी की बात करूँ आपको 7 hours का बैटरी बैकप प्रवाइड कर देता है आप i3 11th generation के और चल जाना अगर आप extra थोड़ा सा पीकर ब्लैकर बहुत ही लगता है अगर कोई भी बन्दा ब्लैक कलर में ले रहा है तो मुझे में जरूर बताना कि मैंने ब्लैक कलर में लिया लिंक पर वाड़ किया आपको डिस्क्रीशन बॉक्स में देखने को मिल प्लस इसके साथ आपको लिनोवो बैग भी देखने को मिल जाता है जो कि लिनोवो लैप्टॉप बैग है जिसके प्राज की मैं बात करा आपको 2000 के बज़र में देखने को मिल जाता है इंड स्पैसिफिकेशन भी बहुत अगरे मिल जाते हैं मैं आपको स्पैसिफिकेशन बता देता हूं आपको i3 देखने को मिलेगा 10th generation के साथ उसके बाद आपको 8GB RAM मिल जाएगी जिसको आप expendable कर जकते हो 12GB तक प्लस आपको SSD देखने को मिलेगी light weight laptop प्लस आपको MS Office भी देखने को मिलेगा अगर आप search out करना चाते हो आप देखने को मल जाएगा 2000 के बजड़े में वो बैक देखने को मलता है तो यार इस laptop का budget जो है वो 35000 हो जाता है अगर हम उस पर उस बैक को निकाल देते हैं ठीक है तो आप देख लेना अगर आप इस की आउजाना चाहते हैं आप जा सकते हो आगे बात करते हैं नमबर टू की बात करें नमबर टू की बात करें नमबर टू पर यार मैंने रखिया अपने इस laptop के और जाना है आप जा सकते हो प्लस मैं आपको बता देना चाहता हूं यह 2020 मॉडल है इसके प्राइस रेंज की बात करूं यह laptop आपको 41000 या 42000 के बढ़र में मिलेगा बट भी अगर आप इसको ले ले तो आपके लिए बैस्ट दील हो सकते है विकल्स आपको आ सही बसे बसे बढ़ने पहले ही बता जो कि आपको इसलिए मैं स्टालिस डिजान तो मिले जाता प्लस यह तीन कलर में देखने को मिलता है जो भी ऐसी लैकिन चाल जाना लेकिन मुझे ग्रे कलर में बहुत ज्यादा sales लकाट ठीका प्लस आपको फोर टू फाई अवर का बै इस्टिन रिफ्रेशेड के साथ आती है पर साथ की बात करों आपको I3 11th iteration के साथ मिलता storage की बात नों को 8 GB RAM मिल जाती है अपको आप 16 GB तक कर जा क्ते हो प्लस आपको 256 GB SSD देखने को मिल जाती है वह बहुत गंदी चीज़ है मैं उसको रिकमेंटर नहीं करता अगर आपने ले नहीं है तो आपके लिए बैस लिए लिए चाहिए अगर आपने टू फिफ्टी सिक्स ले ली ना वह भी बहुत जाता है अगर आपने डाट आपकरा ट्रांसफर करना है जल्दी कर देता है इसक आपको पहले बता दिया कि आपको 41,000 के बज़र में या 42,000 के बज़र में ये स्पैसिफिकेशन के साथ असूस विवबुक फॉल्टरा 15 देखने को मिल जाएगा तो बही में स्पैसिफिकेशन तो मैंने बता दिया आपको असूस लैप्टॉप के अभी ज्यादा समय सकते आप उसके और चल जाना लेकिन अगर आप 5,000 एक्स्टा पे कर सकते हो मैं आपको रिकमेंट करना चाता हूँ आप चल जाना इस स्पायर 5 के और अगर इस लैप्टॉप की बात करूँ आपको आई 5 देखते हो मिल जाएगा 10th generation के साथ आपको 8 GB मिल जाती है जो कि आप पर वीडियो एक्टिंग करनी है यह लैप्टॉप आपके लिए पोफेक्ट डील हो सकता है और यह आपको 45,000 के बजल में मिल जागा मैं इसका लिंक पर वाइड कर दूँगा कई पर इसकी ऑफर बगारा भी लगती रहती है और भी सस्ते में देखने को मिल जाता है लेकिन स्टोरेज की बात करों आपको 8GB RAM मिल जाती है प्रस आप एक्सपेंडेबल भी कर सकते है प्रस आपको 512GB SSD देखने को मिल जाती है ग्राफिक कार्ड की बात को नवीडिया G4 MX350 देखने को मिल जाता है जो कि 2GB के साथ आता है प्रेडिन सेस्टेम की बात करों आपको विंट ज्यादा नहीं लगने वाले ठीक की बात है नॉर्मल बात है ठीक है प्राइस की बात करों आपको 45000 के बज़र में इससर इसपायर 5 देखने को बल जाता है तो मैंने आपको बता दिया इससर इसपायर 5 के इसको इस बज़र रखा भी अगर आप एक्स्रा पे कर सकते हो प्राइटों बॉर्फिस बर के लिए चाहिए अगर आप टीचर्स पढ़ते हो पढ़ाते हो आपके लिए भी यह लैप टॉप इस लैप्टॉप के और जासकते हो यह नगर आपका बीट 14000 यह है तो असूस के और से जो लैप्टॉप बताया वह आपको बैस्त लिनोफ कि मैंने provide की हुए है अगर आप देखना चाहते है चाबुड करना चाहते हो जैसे भी गरना जाते हो आप कर सकते हो तो यार आप यार भी मेरी वीडियो यही पर हो जाते है ख़तम अगर आपको मेरी बीच्छा लगे यार वीडियो को like करदाना comment करदाना share करदाना दोस्तों को दोस्तों को बेदना उनको भी कहतना कि चैनल को बेदे सब्सक्राइब वीडियो को करें लाइक इन इस्टाग्राम पी कर ले फॉलो लिंक को बगारा यापको डिस्क्रिप्शिन बॉक्स में देखने को मिल जाएगा उसको चाहरू करना भी मिलता नाक्स्ट वीडियो में ने मिले के साथ थैंक्य।